Hello Friends, आप सभी का P N sir YouTube channel में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्व का HSC 2024 जो स्टेट बोर्ड एग्जाम है, इस एग्जाम में मैथ्स फर्स्ट और मैथ्स सेकंड के Chp Wise Marks Distribution, साथ में मैथमेटिक्स का क्वेश्चन पेपर फॉर्मेट, इन दोनों पॉइंट को यहां पे बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मेरी आपसे भी से रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो देखे बाद लाइक जरूर कीजिए, एक अच्छी सी कमेंट मुझे जरूर सेंड कीजिए और इन वीडियोस को आपके पूरे फ्रेंड के साथ अवश्य शेयर कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, एग्जाम में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना, इसके लिए हमें पूरे साल भर अच्छी तरह से प्लानिंग करना होगा। वैसे तो हमने इस यूट्यूब चैनल के ऊपर पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों पेपर के चैप्टर वाइज हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के वीडियो लेक्चर्स को अपलोड कर रखा है, आप उन वीडियोस को जरूर देखिए। साथ में जो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन है उसके भी वीडियोस हमने बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे अपलोड कर रखे हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैथमेटिक्स का क्वेश्चन पेपर जो 80 मार्क्स का रहता है, थ्योरी का क्वेश्चन पेपर जो हमें 3 आवर्स के लिए दिया जाता है, इसके लिए 3 आवर्स का टाइम अलॉट किया जाता है। तो इस 80 मार्क्स में Chp Wise Marks Distribution यहां पे हम डिस्कस करेंगे। 20 मार्क्स का आपको प्रैक्टिकल रहता है, 80 प्लस 20 ऐसे 100 मार्क्स का मैथमेटिक्स ये हमारा सब्जेक्ट है। तो Chp Wise Marks Distribution तो हम यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरह से डिस्कस करेंगे। क्यों करेंगे? Because Chp Wise Marks Distribution और क्वेश्चन पेपर फॉर्मेट, इन दोनों को अगर हम अच्छी तरह से समझ लेंगे तो हमें 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स मिल सकते हैं, मतलब हम अचीव कर सकते हैं, मिल सकते हैं मतलब डेफिनेटली हमें मिलेंगे। लेकिन इसके लिए पूरे साल भर विथ प्लानिंग हमें प्रिपरेशन करना है। इसके लिए पूरे साल भर आप मेरे साथ बने रहिए, मेरे साथ जुड़े रहिए। आपके चैप्टर वाइज हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन, इसके पहले question state board question paper में पूछे गए हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन, इन सभी बातों को, इन सभी चीजों को यहां पे हम बहुत ही अच्छे तरह से डिस्कस करते हैं। ओके, देखिए पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों मिला के टोटल हमारे पास 15 चैप्टर्स है। मैथ्स फर्स्ट में 7 चैप्टर्स और मैथ्स सेकंड में 8 चैप्टर्स, 7 प्लस 8 टोटल 15 चैप्टर्स हमें मैथमेटिक्स इस सब्जेक्ट में है इस साल के लिए, क्लास 12 के लिए। अब यहां पे Chp Wise Marks Distribution जो है, देखिए मैथ फर्स्ट में सबसे ज्यादा वेटेज वाला जो चैप्टर है ये है वेक्टर्स। वेक्टर्स के लिए यहां पे है 12 मार्क्स, ध्यान दीजिए। वैसे अगर देखा जाए तो 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर है कंपलसरी, लेकिन विथ ऑप्शंस रहता है 112 मार्क्स का। तो यहां पे हम जो Chp Wise Marks Distribution discuss कर रहे हैं, ये Chp Wise Marks Distribution हम विथ ऑप्शन डिस्कस कर रहे हैं, कंपलसरी नहीं। विथ ऑप्शंस हम यहां पे, हमें with options he Chp Wise Marks Distribution state board ने प्रोवाइड किया है, उसी को हम यहां पे डिस्कस कर रहे हैं। फिर इसके बाद में इससे कम वाले अगर चैप्टर देखे जाए तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ये जो चैप्टर है ये है 10 मार्क्स के लिए।
साथ में लाइन एंड प्लेन ये चैप्टर है 10 मार्क्स के लिए। इससे कम वेटेज वाला जो चैप्टर है ये है मैथमेटिकल लॉजिक। पहला चैप्टर बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है, 8 मार्क्स के लिए। फिर मैट्रासेस 6 मार्क्स के लिए, pair of straight line 6 marks के लिए, और सबसे कम वेटेज वाला लेकिन सबसे इजी चैप्टर लीनियर प्रोग्रामिंग, जिसे हम एलपीपी कहते हैं, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम, ये चैप्टर है 4 मार्क्स के लिए। अगर आप इन सभी का एडिशन लेते हो तो you will get here 56, मतलब 40 मार्क्स का, ध्यान दीजिए 40 मार्क्स का जो मैथ फर्स्ट है कंपलसरी 40 मार्क्स का विथ ऑप्शन ये 56 मार्क्स का रहता है। लेकिन क्वेश्चन पेपर में मैथ फर्स्ट मैथ सेकंड ऐसा सेपरेट नहीं देखने को मिलेगा हमें। क्वेश्चन पेपर में एक साथ ही हमारे क्वेश्चन पेपर में टोटल 4 सेक्शन रहते हैं, उसको भी हम आगे जाके डिस्कस करने वाले हैं। तो वहां पे मिक्स में ये क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे मैथ फर्स्ट और मैथ सेकंड के ऊपर। लेकिन अगर उसका हम एनालिसिस करते हैं तो 40 मार्क्स का कंपलसरी मैथ फर्स्ट का क्वेश्चन पेपर हमें देखने को, मतलब 40 मार्क्स के क्वेश्चंस हमें देखने को मिलेंगे क्वेश्चन पेपर में, और 50 मार्क्स के विथ ऑप्शंस हमें क्वेश्चंस वहां पे देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब ये हुआ 56 मार्क्स। सबसे ज्यादा वेटेज वाला चैप्टर कौन सा है? वेक्टर्स। बहुत ईजी चैप्टर है, अच्छी तरह से ये सभी चैप्टर्स बहुत ईजी है। यहां पे वेक्टर्स, लाइन एंड प्लेन, यही दो चैप्टर्स एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। बाकी देखिए फ्रेंड्स, मैथमेटिकल लॉजिक के ऊपर मैट्रिसेस डिपेंड नहीं है, इन दोनों के ऊपर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन डिपेंड नहीं है, इन तीनों के ऊपर pair of straight lines depend नहीं है। मतलब मैथ्स फर्स्ट में आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा, मैथ्स सेकंड में वैसा नहीं है। चैप्टर 1 से लेके चैप्टर 6 तक दे आर कनेक्टेड, चेन के जैसे एक दूसरे में फंसे हुए चैप्टर्स है, लेकिन यहां पे आपको वैसे देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, अब मैथ्स सेकंड के बारे में अगर हम सोचते हैं तो मैथ्स सेकंड में सबसे ज्यादा वेटेज वाला जो चैप्टर है ये इंटीग्रेशन, 10 मार्क्स का चैप्टर है ना। ये जो इंटीग्रेशन है ये है 10 मार्क्स के लिए। फिर उससे कम वाले अगर हम देखते हैं तो डिफरेंशिएशन 9 मार्क्स के लिए और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स 9 मार्क्स के लिए। इस प्रकार से सबसे ज्यादा वेटेज वाला इंटीग्रेशन। अब इस इंटीग्रेशन के ऊपर डिपेंड है डेफिनेट इंटीग्रेशन। जो इंटीग्रेशन में सीखने वाले हैं उसी को डेफिनेट इंटीग्रेशन में यूज करना है। जो भी मेथड्स हम इंटीग्रेशन में सीखेंगे उसी को यूज करना है डेफिनेट इंटीग्रेशन में। ये 6 मार्क्स का है। देखिए friends, application of derivative differentiation का ही पार्ट है, इसका ही एप्लीकेशन यहां पे है। फिर इसके बाद में जो एप्लीकेशन ऑफ डेफिनेट इंटीग्रेशन है, ये चैप्टर इसके ऊपर डिपेंड है। नाम में ही आपको दिख रहा है, यहां पे इंटीग्रेशन है, यहां पे इंटीग्रेशन, यहां पे भी इंटीग्रेशन है। और differentiation integration they are inverse process of each other. जैसे बायोलॉजी में फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन रहता है, उसी प्रकार से डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन एक दूसरे के अपोजिट रहते हैं। तो डिफरेंशिएशन मालूम रहा तो इंटीग्रेशन समझेगा, इसके लिए मैं कहता हूं कि यहां पे 1 से लेकर 6 तक पूरे चैप्टर they are correlated, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में जो एप्लीकेशन ऑफ डेफिनेट इंटीग्रेशन है, ये 4 मार्क्स का चैप्टर है, ये सबसे कम वेटेज वाला चैप्टर है। यहाँ पे डिफरेंशियल इक्वेशन 8 मार्क्स का, ये यहाँ पे आप जो सीखोगे ना 1 2 3 4 5 में, वही आपको डिफरेंशियल इक्वेशन में सीखना है, ओके। फिर इसके बाद में जो चैप्टर सेम नाम के दिख रहे हैं, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, सिर्फ यहाँ पे प्रोबेबिलिटी, यहाँ पे बाइनोमियल, अलग अलग वर्ड है। ये दोनों चैप्टर सेम मार्क्स के 5 5 मार्क्स। अगर आप इन सभी का सम लेते हो तो यहाँ पे आपको मिलेगा 56। और ये सभी प्रिपरेशन हम चुटकियों में कर सकते हैं। पूरे साल भर आपको मेरे साथ बने रहना है, मेरे साथ जुड़े रहना है। बहुत ही अच्छी तरह से हम प्रिपरेशन करेंगे। यहाँ पे आपके टेस्ट कंडक्ट करेंगे, पूरे साल भर टेस्ट कंडक्ट करेंगे, चैप्टर वाइज टेस्ट रहेंगे, पेपर वाइज टेस्ट रहेंगे, full subject full length question paper यहाँ पे हम आपके कंडक्ट करेंगे। इसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, उसी ग्रुप का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया है। क्लास ट्वेल्थ का टेलीग्राम का ग्रुप है, अवश्य ज्वाइन कीजिए, वहां पे हम आपके टेस्ट कंडक्ट करेंगे। साथ में हम आपके जो टेस्ट है ना, ये टेस्ट हम सिर्फ डिस्क्रिप्टिव नहीं, multiple choice question test, MCQ test भी हम कंडक्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें सीईटी 2024 का भी प्रिपरेशन करना है, है ना, सिर्फ स्टेट बोर्ड का प्रिपरेशन नहीं करना है। इसलिए मेरी आपसे भी रिक्वेस्ट है, आप मेरे साथ बने रहिए, आप मेरे साथ जुड़े रहिए। आप लोगों का प्रेम निश्चित रूप से मेरा उत्साह बढ़ेगा। आप वीडियो देखे बाद लाइक जरूर कीजिए, कमेंट अच्छी जरूर जरूर सेंड कीजिए और इन वीडियोस को आपके पूरे फ्रेंड के साथ अवश्य शेयर कीजिए। पूरे साल भर मेरे साथ बने रहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है Ch 1 Marks Distribution. 56 मार्क्स का पेपर फर्स्ट, 56 मार्क्स का पेपर सेकंड, दोनों मिला के 112 मार्क्स। कंपलसरी 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर, लेकिन विथ ऑप्शंस 112 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन Paper Format, बहुत इंपॉर्टेंट है। Ch 1 Marks Distribution, question Paper Format, पूरे साल भर आपको बिल्कुल इसको ध्यान में लेके पढ़ाई करनी है। अगर इसको ध्यान में रख के आप पढ़ाई करोगे तो आपको 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लेने के लिए, ये मार्क्स अचीव करने के लिए आपको कोई भी रोक नहीं पाएगा इसके लिए। लेकिन आपको पूरे साल भर क्वेश्चन Paper Format और Ch 1 Marks Distribution दोनों का कॉम्बिनेशन अपने दिमाग में बिल्कुल फिट करना है, ठीक है। देखिए यहां पे जो सेक्शन ए है इसे हम कंपलसरी सेक्शन कहते हैं, क्योंकि यहां पे कहीं पे भी आपको विथ ऑप्शंस देखने को नहीं मिलेंगे। मतलब इतने क्वेश्चन दिए और इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, ऐसा यहां पे नहीं है। क्वेश्चन 1 और क्वेश्चन 2 ये दोनों भी क्वेश्चन आपके लिए कंपलसरी है। क्वेश्चन 1 में टोटल यहां पे 8 एमसीक्यू हमें दिए जाते हैं। इन 8 एमसीक्यू को हमें अटेम्प्ट करना रहता है। ईच एमसीक्यू कैरी 2 मार्क्स, हर एक एमसीक्यू 2 मार्क्स के लिए, 2 2 2 2, हर एक क्वेश्चन 2 मार्क्स के लिए। इसका मतलब ये सेक्शन ए का क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी है 16 मार्क्स के लिए।
ठीक है ना। अब देखिए मैंने जो आपको 112 सम बताया था, एडिशन बताया था, दोनों मिला के मैथ्स फर्स्ट और मैथ्स सेकंड, तो यहाँ पे आपको 112 ये एडिशन देखने को मिलेगा विथ ऑप्शंस, लेकिन कंपलसरी 80 मार्क्स का रहेगा। अब यहाँ पे कैसा रहेगा देखिए, ये पहले 4 एमसीक्यू पेपर फर्स्ट के ऊपर, paper first, paper first, paper first, math first, और बाद में के दो 4 एमसीक्यू सेकंड के ऊपर हमें पूछे जाएंगे। तो ये हुआ ना इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन। 16 मार्क्स का जो क्वेश्चन 1 है एमसीक्यू, जिसमें 8 एमसीक्यू है, उसमें से 4 एमसीक्यू पेपर फर्स्ट के ऊपर पूछे जाएंगे, 4 एमसीक्यू पेपर सेकंड के ऊपर पूछे जाएंगे। मतलब पूरे क्वेश्चन पेपर में 80 मार्क्स का जो कंपलसरी क्वेश्चन पेपर है, इसमें यहां पे आपको 40-40 मार्क्स के इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड में। फिर यहां ये जो है ना, ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ये जो है ये short answer type question, very short answer type question रहते हैं। यहाँ पे ये 4 आपको आंसर इन वन सेंटेंस जैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसका आंसर सिर्फ आपको एक सेंटेंस में देना है। और देखिए फ्रेंड्स, बाकी सब्जेक्ट के कंपैरिजन में मैथ्स डिफरेंट क्यों है? क्योंकि मैथमेटिक्स में हाफ मार्किंग स्कीम नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हाफ मार्क यहाँ पे नहीं है, किसी भी क्वेश्चन को आपको हाफ मार्क अलॉट नहीं किया जाएगा, ये ध्यान में रखो। बाकी सभी सब्जेक्ट में हाफ मार्क दिया जाता है। 1 मार्क का क्वेश्चन है तो आधा मार्क मिल सकता है, अगर एक आधी स्टेप आपकी बराबर रही तो, तो फिर क्या होगा, हाफ को काउंटिंग में फुल किया जाता है। ये यहाँ पे चांस नहीं है। देखिए ये बहुत बड़ी बात है, ये आपको ध्यान में रखना है पूरे साल भर। क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते समय भी हाफ मार्क मैथमेटिक्स में नहीं है। क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे हाफ मार्किंग स्कीम नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहां पे भी पेपर, ये हर एक क्वेश्चन हमें 1 मार्क के लिए पूछा जाता है और चारों भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहते हैं। पेपर फर्स्ट के ऊपर 2 क्वेश्चंस, पेपर सेकंड के ऊपर 2 क्वेश्चंस, मतलब ये जो 4 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है ना, कंपलसरी कितने मार्क्स के लिए, 4 मार्क्स के लिए विथ ऑप्शन। तो यहाँ पे कुछ जुगाड़ नहीं, जुगाड़ ही नहीं है, 4 मार्क यहाँ पे कंपलसरी, सॉरी विथ ऑप्शंस का कंपलसरी आपको है। तो ये 16 प्लस 4 ये 20 मार्क्स का सेक्शन ए हो गया हमारा, 20 मार्क्स का सेक्शन ए हो गया 20 मार्क्स का। ओके, अब सेक्शन बी में क्वेश्चन नंबर 3 से लेके क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 तक के क्वेश्चंस, टोटल 12 क्वेश्चंस है, लेकिन इन 12 क्वेश्चन में से हमें अटेम्प्ट करने रहते हैं, अटेम्प्ट एनी 8, 12 दिए जाएंगे और 8 हमें अटेम्प्ट करना है। ईच क्वेश्चन कैरी 2 मार्क्स, इसका मतलब ये कंपलसरी रहेगा 16 मार्क्स के लिए, और विथ ऑप्शंस अगर देखा जाए 12 क्वेश्चंस है तो विथ ऑप्शंस रहेगा ये 24 मार्क्स के लिए। जैसे ये कंपलसरी 20 मार्क्स के लिए, वैसे कंपलसरी 16 मार्क्स के लिए, और 12 क्वेश्चन है, 12 टू ज़ा 24, तो ये विथ ऑप्शंस 24 मार्क्स के लिए रहेगा।
और एक अब ये जो 8 क्वेश्चन है इनमें से पहले 4 क्वेश्चंस पेपर फर्स्ट के ऊपर और बाद में के 4 क्वेश्चंस पेपर सेकंड के ऊपर, मतलब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो ये जो, ये जो हमें 8 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, अगर कंपलसरी देखा जाए तो बराबर ही 16 में से 8 मार्क्स पेपर फर्स्ट के लिए, 8 मार्क्स पेपर सेकंड के लिए, ऐसा आप देख सकते हो, ठीक है ना। तो देखिए फ्रेंड्स, ये 16 मार्क्स का कंपलसरी और 24 मार्क्स का विथ ऑप्शंस। क्वेश्चन नंबर 3 से लेके क्वेश्चन नंबर 14 तक क्वेश्चंस रहेंगे सेक्शन बी में। उसमें से हमें कितने क्वेश्चंस रहेंगे? 12। उसमें से हमें कितने अटेम्प्ट करने हैं? 8 questions. Attempt any 8, total 12 questions, उसमें से 12 8 क्वेश्चंस हमें अटेम्प्ट करने हैं। उसी प्रकार से सेक्शन सी में ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर 15 से लेके क्वेश्चन नंबर 26 तक टोटल 12 क्वेश्चंस है, उसमें से हमें अटेम्प्ट करने हैं, अटेम्प्ट एनी 8, यहां पे भी 8 क्वेश्चंस हमें अटेम्प्ट करने हैं and each question carry 3 marks. यहां पे जैसे हर एक क्वेश्चन 2 मार्क्स के लिए, वैसे यहां पे हर एक क्वेश्चन 3 मार्क्स के लिए। तो ये कंपलसरी 24 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा और विथ ऑप्शंस 8 क्वेश्चन, 12 क्वेश्चंस है, 12 थ्री जा it will be 36, with option से 36 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा। विथ ऑप्शंस मतलब टोटल आपको 12 क्वेश्चंस दिए रहेंगे, उसमें से 8 अटेम्प्ट करने हैं, 12 थ्री जा 36 एंड, एंड 8 थ्री जा 24। तो ये कंपलसरी 24 24 मार्क्स का विथ ऑप्शंस 36 मार्क्स का। उसी प्रकार से सेक्शन डी में क्वेश्चन नंबर 27 से लेके क्वेश्चन नंबर 34 तक। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो 12 क्वेश्चंस दिए रहेंगे इसमें फिर eight, uh, sorry, 6 questions paper first के ऊपर और 6 क्वेश्चंस पेपर सेकंड के ऊपर हमें पूछे जाएंगे, ठीक है। अब इस क्वेश्चन नंबर 27 से लेके क्वेश्चन नंबर 34 तक टोटल 8 क्वेश्चंस है, लेकिन इस 8 क्वेश्चन में से हमें सिर्फ यहाँ पे अटेम्प्ट करने हैं, अटेम्प्ट एनी 5, सिर्फ 5 क्वेश्चंस को हमें अटेम्प्ट करना है। And each question carry here, ध्यान दीजिए यहाँ पे हर एक क्वेश्चन के लिए रहेगा 4 मार्क्स, सेक्शन डी 4 मार्क्स के लिए, है ना। तो अटेम्प्ट एनी 5, इसका मतलब यहाँ पे 5 4 जा 20 और टोटल कितने दे रहे थे 8, 8 4 जा 32, विथ ऑप्शंस 32 मार्क्स के लिए, कंपलसरी 20 मार्क्स के लिए। अब अगर हम कंपलसरी मार्क्स के बारे में सोचते हैं तो सेक्शन ए कंपलसरी 20 मार्क्स के लिए, सेक्शन बी कंपलसरी 16 मार्क्स के लिए, सेक्शन सी कंपलसरी 24 मार्क्स के लिए, सेक्शन डी कंपलसरी 20 मार्क्स के लिए। अगर आप इन सभी का सम लोगे you will get here 80। 6 plus 4 10, 0 carry 1, 2 plus 1 3, 3 plus 2 5, 5 plus 1 6, 6 plus 2 8। तो ये टोटल 80 मार्क्स का।
विथ ऑप्शंस अगर देखा जाए तो section A compulsory 20 marks with options 20 marks, section B with options 24 marks, section C with options 36 marks, section D with options 32 marks. अगर आप इन सभी का सम लेते हो, 6 प्लस 2 8, 8 प्लस 4 12, कैरी बना 1 का, 3 प्लस 1 4, 4 प्लस 3 7, 7 प्लस 2 9, 9 प्लस 2 11, with options 112 मार्क्स। ठीक है ना। तो सेक्शन बी, सेक्शन सी और सेक्शन डी, यहाँ पे आपको ऑप्शंस है। यहाँ पे टोटल 12 क्वेश्चंस दिए जाएंगे, 8 अटेम्प्ट करो। यहाँ पे भी 12 क्वेश्चंस है, 8 अटेम्प्ट करो। यहाँ पे टोटल आपको 8 क्वेश्चंस दिए जाएंगे, 5 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करो। लेकिन यहाँ चॉइस नहीं है, ध्यान दीजिए, यहाँ पे चॉइस नहीं है। यहाँ पे ये सेक्शन ए जो है ये कंपलसरी में आता है, सेक्शन ए कंपलसरी में, लेकिन ये सब बाकी सभी सेक्शन में। और तो हमारा क्वेश्चन पेपर 4 सेक्शन में डिवाइडेड है, section A, section B, section C और सेक्शन डी। मैंने सेक्शन वाइज भी आपको बताया, ये कंपलसरी मार्क्स है, ये विथ ऑप्शंस मार्क्स है। इस वजह से पेपर फर्स्ट 56 मार्क्स का विथ ऑप्शंस, पेपर सेकंड 56 मार्क्स का विथ ऑप्शंस, लेकिन एक ही साथ रहेगा, डिफरेंट नहीं रहेगा। एक ही साथ आपका एक ही क्वेश्चन पेपर में पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के कॉम्बिनेशन में क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे, मैथ फर्स्ट और मैथ सेकंड के। 3 आवर्स के लिए 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर, जिसमें टोटल आपको 15 चैप्टर्स प्रिपेयर करने हैं, उसमें से 7 चैप्टर पेपर फर्स्ट के और 8 चैप्टर पेपर सेकंड के। घबराओ मत, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू बहुत कम हमें प्रिपरेशन करना है, बहुत ज्यादा प्रिपरेशन नहीं करना है, बहुत कम प्रिपरेशन करना है। लेकिन क्या क्या तैयारी करनी है ये तो समझ में आना बहुत जरूरी है, है ना। मैं हमेशा कहता हूं, winners do not do different things, they do things differently. जीतने वाले कोई अलग काम नहीं करते, वो हर काम अलग ढंग से करते हैं। वही ढंग हमें पहचानना है, वही ढंग हमें फॉलो करना है। किस तरीके से हम प्रिपरेशन करें, स्मार्ट वर्क करना है, हमें गधे जैसी मेहनत नहीं करनी है, हमें स्मार्ट वर्क करना है। आप मेरे साथ बने रहो, मेरे साथ जुड़े रहो। यूट्यूब चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करो, आपके पूरे फ्रेंड को अवश्य इस यूट्यूब चैनल के बारे में बताओ। वीडियो देखे बाद लाइक जरूर कीजिए, अच्छी से कमेंट मुझे जरूर जरूर सेंड करो और इन वीडियोस को आपके पूरे फ्रेंड के साथ अवश्य शेयर करो। ठीक है, चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thanks for watching this video.